सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज ray optics chapter 9 class 12 physics, इसमें एक numerical है 9.5। इसमें कह ये रहा है कि small bulb is placed at the bottomOfATankContainingWaterToAdepthOf80 centimetre. तो एक टैंक है, इसमें पानी भरा हुआ है, ठीक है, और इसमें 80 सेंटीमीटर हाइट, 80 सेंटीमीटर हाइट तक वाटर इसमें भरा हुआ है। जरा राइटिंग गंदी है उसको एडजस्ट कर लीजिएगा, बताऊंगा अच्छी तरीके से, ठीक है। What is the area of the surface of water through which light from a bulb can emerge out. यानी एक बल्ब यहाँ पर रखा हुआ है, एक बल्ब यहाँ से जल रहा है और यहाँ से लाइट निकल रही है, तो कहते हैं कितनी एरिया से वो लाइट ऐसे इमर्ज होगी जा करके, ठीक है, इमर्ज आउट। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर, यानी वाटर का refractive index A mu W air के रिस्पेक्ट में दिया है 1.33। जानते हैं इसकी वैल्यू जो है 4/3 होती है। आप जानते हैं अगर इसकी वैल्यू हम फ्रैक्शन में निकालेंगे तो ये 4/3 होती है। Consider the bulb as a point source, इसको एक पॉइंट सोर्स मान करके आपको कंसीडर करना है। इसको बताने के पहले थोड़ी कहानी हम बता देते हैं। आपने पढ़ा है कि मान लिया ये आपका डेंसर मीडियम है और ये आपका रेयरर मीडियम है। जब लाइट डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाती है तो मान लीजिए ये लाइट नंबर 1 है तो नॉर्मल से दूर हट जाती है, ये लाइट नंबर 1 है, यानी 1 यहाँ इंसिडेंट हुई और यहाँ उसका रिफ्लेक्शन हो गया, ठीक है। अगर आप एंगल ऑफ इंसिडेंस बढ़ाते हैं तो एक ऐसी सिचुएशन आती है कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन 90 डिग्री हो जाता है। इस एंगल को कहा जाता है क्रिटिकल एंगल, क्रांतिक कोण। यानी डेंसर मीडियम का वो एंगल ऑफ इंसिडेंस जिससे लाइट गिरने पर जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है वो 90 डिग्री हो जाता है, और अगर इससे बड़े एंगल पे आप डालते हैं तो लाइट उसी मीडियम में लौट जाती है। यानी अगर 3 नंबर है, ये नंबर 2 है, ये नंबर 2 इधर आई है, ये नंबर 3 है, इधर 3 नंबर आ गई है। इसको कहते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, ठीक है। इसी कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश करिए इस numerical में, ये numerical क्या कह रहा है। देखिए, अब उसमें मैं गंदगी नहीं करूंगा, वैसे भी राइटिंग गड़बड़ है, ज़्यादा गंदा हो जाएगा। देखिए, जैसे ये आपका टैंक था, ठीक है, ये आपका टैंक है, और इस टैंक में यहाँ तक पानी भरा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट रखा है, माने बल्ब जल रहा है, तो अगर सीधे आप लाइट देखोगे तो बल्ब की लाइट आपको यहाँ दिखाई पड़ेगी। सही कहा मैंने, सीधे निकल जाएगी लाइट। अगर ये एक लाइट यहाँ से ऐसे निकली किसी एंगल पर तो नॉर्मल से दूर हट के ऐसे चली जाएगी, यानी अगर यहाँ आप बैठ जाइए अपनी आँख लेकर के तो यहाँ आपको दिखाई पड़ेगा, ऐसे बल्ब यहाँ कहीं दिखाई पड़ेगा, ठीक है। अगर ये एंगल और बढ़े और ये क्रिटिकल एंगल पर गिर जाए, जिसको कहते हैं सी हमने माना है, तो लाइट रिफ्रैक्ट होके ऐसे चली जाएगी, यानी यहाँ तक की लाइट तो आपको दिखाई पड़ेगी। अब इसके बाद अगर लाइट गिरती है तो उसी मीडियम में लौट आएगी, यानी यहाँ तक की लाइट तो आपको दिखाई पड़ेगी। ये वाला लाइट ये इधर और इसी तरीके से इधर भी ये होगा, अगर ये लाइट गिरे यहाँ पर तो ये ऐसे लाइट होगी, तो ये वाला एरिया आपको दिखाई पड़ेगा, ठीक है। इसी एरिया के बारे में आपसे बात कर रहे हैं कि किस, कितना विजिबल एरिया होगा जितने में वो लाइट दिखाई पड़ेगी, ठीक है। तो जरा इस numerical को ध्यान से समझिए। अब हम डायरेक्ट क्रिटिकल एंगल पे इस लाइट को गिरवाते हैं। देखिए यहाँ से लाइट गिरी, माने यहाँ पर लाइट आके गिरी, ये लाइट रे यहाँ आके गिर रही है, कितने एंगल पे गिर रही है, ये है क्रिटिकल एंगल सी, ठीक है। तो लाइट का टोटल, ये क्रिटिकल एंगल है तो 90 डिग्री पे रिफ्लेक्ट हो जाएगी, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पार्ट आपको दिखाई पड़ेगा, ठीक। इसी प्रकार से ये इधर भी हो सकता है, ऐसे हो, ऐसे भी होगा, हो सकता नहीं होगा। ये क्रिटिकल एंगल है, ये लाइट गिरी और ये ऐसे रिफ्लेक्शन इसका हो गया। अगर आप ध्यान से देखें तो बल्ब इस प्रकार से, मान लें टैंक के अंदर बल्ब जल रहा है, ठीक है, और लाइट ऐसे गिर रही तो चारों तरफ गिर रही होगी ना ऐसे, तो ये वाला एरिया आपको दिखाई पड़ेगा, इतने एरिया में आपको लाइट दिखाई पड़ेगी, ठीक है। और इसी एरिया के बारे में ये बात कर रहे हैं। लॉजिक पकड़ भी आ गया होगा, क्वेश्चन क्या ही क्या रहा है। तो अगर ये हाइट एच है और ये रेडियस आर है तो आर हम निकाल लें, तो जो आर निकाल लेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, पाई आर स्क्वायर से एरिया निकल आएगा कि कितनी एरिया में लाइट आपको दिखाई पड़ेगी, ठीक है। अच्छा, अगर ये एंगल सी है तो अल्टरनेट एंगल के हिसाब से ये एंगल भी सी होगा, और इसका नाम ओ दे दीजिए, ये नाम ए दे दीजिए, ये नाम बी दे दीजिए। अब आपको आर की वैल्यू यहाँ से निकालनी है, ठीक है। अब जरा एक बात ध्यान से समझिएगा, by law of refraction, by law of refraction जो परावर्तन अपवर्तन का नियम होता है वो क्या होता है, sine I upon sine R is equal to A mu W one mu two. तो देखिए यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस जो है साइन आई ओ सी है और साइन आर, आर हो गया है 90 डिग्री, क्योंकि यहाँ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो है वो ये 90 डिग्री है और is equal to one mu two होता है। लाइट वाटर से एयर में जा रही है तो यहाँ लिखा जाएगा आपका वाटर से एयर में जा रही है, तो यानी वाटर के रेस्पेक्ट में एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो ये डब्ल्यू म्यू ए होगा। तो साइन सी, अब चूंकि डब्ल्यू म्यू ए तो दिया नहीं गया है, दिया गया है ए म्यू डब्ल्यू, तो ये आएगा one upon A mu W, और जब इसकी वैल्यू रखोगे तो आएगा थ्री अपान फोर। तो साइन सी की वैल्यू क्या आ गई, थ्री अपान फोर। लेकिन हमको तो रेडियस निकालनी है, तो हमको तो टेन सी चाहिए, तो टेन सी निकाल लीजिए। टेन सी कैसे निकलेगा, तो पहले यहाँ से कॉस सी निकालिए, या टेन सी निकालने के लिए आप एक राइट एंगल ट्रायंगल बना दीजिए। ये सी मान लिया है तो ये थ्री अपान फोर है, तो इसका बेस क्या निकलेगा भाई, पाइथागोरस थ्योरम से इसकी वैल्यू निकालिए, तो बेस निकलेगा चार चौक सोलह और माइनस नौ सात, अंडर रूट सात। अब देखिए यहाँ से आपको रेडियस निकालनी है, तो in triangle S O A, in triangle S O A अगर टेन सी लगा दें तो आएगा परपेंडिकुलर आर अपान बेस हो जाएगा आपका ओ ए, जो कि 80 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो आर की वैल्यू क्या निकलेगी, 80 टेन सी, और टेन सी का मान इस ट्रायंगल के हिसाब से क्या निकलेगा, थ्री अपान रूट सेवन। तो आ गया आपका 80 इंटू थ्री अपान रूट सेवन। तो ये आर आपका निकल आया, ठीक है। अब आपको निकालना है कि area of this bright spot, जो ब्राइट स्पॉट है इसका एरिया क्या होगा, तो एरिया निकाल लीजिएगा। एरिया ऑफ ब्राइट स्पॉट क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, पाई की वैल्यू होगी ट्वेंटी टू बाई सेवन और आर स्क्वायर की वैल्यू आएगी eighty into eighty into three into three by root seven to root seven seven, और इसको कैलकुलेट कर लीजिएगा, जो भी वैल्यू निकलनी होगी वो इसकी वैल्यू निकल आएगी। ये आया है आपका। अच्छा, इसको आप चाहें तो पॉइंट एट एट्टी ना लिखिएगा, इसको जीरो पॉइंट एट का होल स्क्वायर कर दीजिए, ठीक है, डेसिमल में मीटर में निकाल लीजिएगा। तो जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसकी वैल्यू जो आई है वो आई है two point five eight, two point five eight metre square या टू पॉइंट सिक्स मीटर स्क्वायर। तो दिस इज़ द numerical. समझ में मेरे हिसाब से आपको आ गया होगा, ठीक है, इसको कर लीजिएगा। Thank you.